मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार मन की बात हमेशा की तरह मेरी तरफ से भी और आपकी तरफ से भी एक प्रतीक्षा रहती है इस बार भी मैंने देखा कि बहुत सारे पत्र, कॉमेंट्स, फॉन कॉल मिले हैं देर सारी कहानिया है, सुजाव है, प्रेजना है हर कोई कुछ नुकुछ करना चाहता है और कहना भी चाहता है एक जजबा महसूस होता है और इन सभी में बहुत कुछ है, जो मैं समेटना चाहूँगा लेकिन समय की सीमा है, इज़े समेट भी नहीं पाता हूँ ऐसा लग रहा है कि आप मेरी बहुत कसोटी कर रहे हैं फिर भी आपी की बातों को इस मन की बात के धागे में पिरो करके फिर से एक बार आपको बाटना चाहता हूँ आपको याद होगा पिछली बार मैंने प्रेमचेंजी की कहानियों की एक पुस्तक के बारे में चर्चा की थी और हमने ताय किया था कि जो भी बुक पढ़ें उसके बारे में कुछ बातें नरली नवोदी एप की माधिम से सब के साथ शेर करें मैं देख रहा था कि बड़ी संख्या में लोगों ने अनेक प्रकार की पुस्तकों की जानकरी साजा की है मुझे अच्छा लगा कि लोग, साइंस, टेक्नोलोजी, इनोवेशन, इतियास, संस्कृती, बिजनेस, जीवन चरीत्र ऐसा कई वीशों पर लिखी गए किताबों पर और उसको लेकर के चर्चा कर रहे हैं कुछ लोगों ने मुझे यह भी सलाथ दियी है, कि मैं कई और पुस्तकों बारे में बात करूँग, ठीक है, मैं जरूर कुछ और पुस्तकों के बारे में आप से बात करूँगा लेकिन एक बात मुझे स्विकार नहीं होगी कि अब मैं बहुत ज़्यादा किताब पढ़ने में समय नहीं दे पा रहा हूँ लेकिन एक फायदा जुरू हुआ है कि आप लोग जो लिक्कर के भेजते हैं तो कई किताबों के विशय में मुझे जानने का जरूर अफसर मिल रहा है लेकिन यह जो पिछले एक महने का अनुभव है उसे मुझे लगता है कि इसको हमने आगे बढ़ाना है क्यों न हम नरेल्ण मोदी एप पर एक पर्मनेंट बुक्स कॉर्नर ही बना दे और जब भी हम नई किताब पढ़े उसके बारे में वहां लिखें चर्चा करें और आप हमारे इस बुक्स कॉर्नर के लिए कोई अच्छा सा नाम भी सजेस्ट कर सकते हैं मैं चाहता हूं कि यह बुक्स कॉर्नर पाठकों और लेखों को गलिए एक सक्रिय मंच बन जाएं आप पढ़ते लिखते रहें और मन की बात के सारे साथिओं के साथ साजावी करते रहें साथिओं ऐसा लगता है कि जल सवरक्षन मन की बात में जब मैंने इस बात को सपर्ष किया था लेकिन शायद आज मैं अनुभू कर रहा हूँ कि मेरे कहने से पहले भी जल सवरक्षन ये आपके दिल को छूने वाला विशय था सामान ये मानवी की पसंदीजा विशय था और मैं अनुभों कर रहा हूं कि पानी के विशेई ने इन दिनों हिंदिस्तान के दिलों को जग्जोर दिया है जल सवरक्षण को लेकर देश भर में अनेक वीद प्रभावी प्रयास चल रहे हैं लोगों ने पारमपारिक तौर तरीकों के बारे में जानकारिया तो शेयर की है, मेडिया ने जल सवरक्षन पर कई इनोवेटिव कैम्पेंड शुरू किये हैं, सरकार हो, एंजियोज हो, युद्ध स्तर पर कुछ नुकुछ कर रहे हैं, सामोहिक्ता का सामर्थ देखकर मन को बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत संतोस हो रहा है, जैसे जारखन में, राची से कुछ दूर, ओरमाजी प्रखन के आरा केरम गाउंग में, वहां की ग्रामिणों ने जल प्रबंधर को लेकर जो होसला दिखाया है, वो हर किसी के लिए मिसाल बन गया है, ग्रामिणों न स्रम्दान करके पहाड से बहते जरने को एकनिस्चित दिशा देने का काम किया, वो भी सुद्ध देशी तरीका, इससे न केवल मिट्टी का कठाव और फसल की बरबादी रुकी है, बलकि खेतों को भी पानी मिल रहा है, ग्रामिणों का ये स्रम्दान अब पूरे गाउं के कम नहीं है, आप सब को ये जान कर भी बहुत खुशी होगी कि नौर्थ इसका खुसरत राज्ज मेगालय देश का पहला ऐसा राज्ज बन गया है, जिसने अपनी जल नीती वाटर पॉलिसी तयार की है, मैं वहाँ की सरकार को बढ़ाई देता हूं, हर्याना में उन फसलों क की खेति को बढ़ावा दिया जा रहा है, जिन में कम पानी की जुरुरत होती है, और किसान का भी कोई नुक्षान नहीं होता है, मैं हर्याना सरकार को विशय इस रुप से बढ़ाई देना चाहूंगा, कि उन्होंने किसानों के साथ समवात करके, उन्हें परंपरागत खेत की खेति से हट कर कम पानी वाली फसलों के लिए प्रेरित किया, अब तो त्योहारों का समय आ गया है, त्योहारों के अवसर पर कई मेले भी लगते हैं, जल सवरक्षन के लिए क्योंने इस मेलों का भी उप्योग करें, मेलों में समाज के हर वर्क के लोग पहुंचते हैं, इन मेलों में पानी बचाने का संदेश हम बड़े ही प्रभावी डंग से दे सकते हैं, प्रदर्शनी लगा सकते हैं, नुकर नाटक कर सकते हैं, उत्सवों के साथ साथ जल सवरक्षन का संदेश बहुत आसानी से हम पहुचा सकते हैं। सातियों जीवन में कुछ बाते हमें उत्सा से भर देती हैं और विशेश रुप से बच्चों की उपलब्धियां उनके कारणा में हम सब को नई उर्जा देते हैं और इसलिए आज मुझे कुछ बच्चों के बारे में बात करने का मन करता है और ये बच्चे हैं निधी बाइपूटु, मोनिष जोशी, देवान सिरावत, तनूस जैन, हर्ष देवधरकर, अनन्त तिवारी, पृती नाग, अथर्व देशमुक, हरोन्यतेश, गांगूली और रितिक, अलामन्दा, मैं इनके बारे में जो बताऊंगा, उससे आप भी गर्व और जोश से भर जाएंगे, हम सब जानते हैं कि कैंसर एक ऐशा सब्द है, जिससे पूरी दुनिया डरती है, ऐसा लगता है, मृत्युद्वार पर खड़ी है, लेकिन इन सभी दस बच्चों अपनी जिन्दकी की जंग में न केवल कैंसर को, कैंसर जैसी घातक बिमारी को पराजित किया है, बलकि अपने कारणामे से पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है, खेलों में हम अक्सर देखते हैं कि खिलाडी, टुर्नामेंट जीतने या मेडल हासिल करने के पहले ही चेंपियन थे और वो भी जिन्दकी की जंग के चेंपियन, दरसल इसी महीने मोस्को में वर्ल्ड चिल्डरन्स वीनर्स गेम्स का अयोजन हुआ, एक ऐसा अनोखा स्पोर्ट्स टुनामेट है, जिसमें यंग कैंसर सर्वाइवर्स, एनि जो लोग अपने जीवन मे कैंसर से लड़कर बाहर निकले हैं, बेही हिसा लेते हैं, इस प्रतियोगिता में शूटिंग, चेस, स्विमिंग, रनिंग, फुटबॉल और टेबल टेनिस देशी स्परधाओं का अयोजन किया गया, हमारे देश के इन सभी दस चेंपियन्स ने इस टुर्णामेंट में मे मेरे प्यारे देश स्वासियों, मुझे पूरा विश्वास हैं कि आपको आस्मान के विपार, अंतरिक्ष में भारत की सभलता के बारे में जरूर गर्व हुआ होगा चंदरयान टु, राजस्तान के जोदपूर से संजील हरीपूरा, कोलकाता से महेंदर कुमार डागा, ते की बात में चंदरयान टु के बारे में चर्चा करने का आगरह किया है, दरसल स्पेस की दुरुष्टी से दोहजार उन्नीज भारत के लिए बहुत अच्छा साल रहा है, हमारे वैज्यानिकों ने मार्च में एस सैट लॉंच किया था, और उसके बात चंदरयान टु, चुन मिनिट में 300 किलोमेटर दूर सैटलाइट को मार गिराने की ख्षमता हासिल की, यह उपलब्दी हासिल करने वाला भारत दुनिया का चौथा देश भना, और अब 22 जुलाई को पूरे देश ने गर्व के साथ देखा कि कैसे चंदरयान टु ने स्री हरीकोटा से अंतरिक्ष क और अपने कदम बढ़ाए है, चंदरयान टु के प्रक्षपण की तस्वीरों ने देश वाशियों को गवरव और जोश से प्रसनता से भर दिया, चंदरयान टु यह मिशन कई माइनों में विशेश है, चंदरयान टु चांद के बारे में हमारी समझ को और भी स्पष्ट कर इससे हमें चांद के बारे में जादा विस्तार से जानकारिया मिल सकेगी, लेकिन अगर आप मुझसे पूछें कि चंदरयान टु से मुझे कौन सी दो बड़ी सिख मिली, तो मैं कहूंगा यह दो सीख हैं, फेट और फियरलेसनेस, यानि विश्वास और निर्भीकता, हमें अपने टालेंट्स और कैपेसिटिज पर भरोसा होना चाहिए, अपनी प्रतीभाव और ख्षमता पर विश्वास करना चाहिए, आपको यह जानकर खुशी होगी, कि चंदरयान टु पूरी तरह से भारतिये रंग में ठला है, यह हार्ट और स्पिरीट से भारतिये हैं, हमारे वैज्ञानिक सर्वसेष्ट हैं, विश्वस्तरीय हैं, दूसरा महत्वपुन पाठ यह हैं, कि किसी भी व्यवधान से गवराना नहीं चाहिए, जिस प्रकार हमारे वैज्ञानिकों ने, रिकॉर्ड समय में दिन रात एक करके, सारे टेकनिकल इसूस को ठिक कर, चंद जवधान के बावजूद भी पहुंचने का समय उन्होंने बदला नहीं, इस बात का भी बहुतों को अस्यरिय हैं, हमें अपनी जीवन में भी टेंपरेरी सेट बेक्स, यह अस्थाई मुश्किनों का सामना करना पड़ता हैं, लेकिन हमेशा याद रखिये, इस से पार पान का सामर्थ भी हमारे भीतर ही होता है, मुझे पूरी उमीद है कि चंद्रयान टू अभियान देश के उवाओं को साइंस और इनोवेशन के लिए प्रेलित करेगा, आखिर कर विज्ञान ही तो विकास का मार्ग है, अब हमें बे सबरी से सितंबर महने का इंतजार है, जब च मैं देश के विध्यारती दोस्तों के साथ, युवा साथियों के साथ, एक बहुती दिल्चस्प प्रतियोगीता के बारे में, कंप्टिशन के बारे में, जानकारी साजा करना चाहता हूं, और देश के युवक युवतियों को निमंत्रित करता हूं, एक क्वीज के मुख्य विशे होंगे जैसे की रॉकेट लॉंच करने के लिए क्या क्या करना पड़ता है सेटलाइट को कैसे और्बिट में स्थापित किया जाता है और सेटलाइट से हम क्या क्या जानकारिया प्राप्त करते हैं एसेट क्या होता है बहुत सारी बाते हैं माई गौव वेबसाइट पर एक अगस्त को प्रतियोगिता की डिटेल्स दी जाएगी। मैं युवा साथियों को विद्यार्थियों का अनुरोथ करता हूँ कि स्क्वीच कंपेटिशन में भाग लें और अपनी हिस्सेदारी से इसे दिल्चस्प, रोचक और यादगार बनाएं। मैं स्कूलों से, अभिभावकों से, उत्साही, आचारियों और सिक्षकों से विशेस आगरह करता हूँ कि वे अपनी स्कूल को विजयी बनाने के लिए भरसक महनत करें, सभी विद्यार्थियों को इसमें जूडने के लिए प्रोचाइट करें और सबसे रोमांचक बात यह है, कि हर राज से सबसे ज़्यादा स्कूर करने वाले विद्यार्थियों को भारत सरकार अपने खर्च पर स्री हरी कोटरा लेकर जाएगी और सितंबर में उन्हें उस पल का साक्षी बनने का अवसर मिलेगा, जब चंद्रयान, चंद्रमा की सतह पर लेंड कर रहा होगा इन विज़ई विद्यार्थियों के लिए उनके जीवन की एतिहा से गटना होगी, लेकिन इसके लिए आपको क्वीज कंपिटिशन में हिस्सा लेना होगा, सबसे यादा अंक प्राप्त करने होगे, आपको विज़ई होना होगा, साथियों मेरा इस हुजाव आपको जरू अच्छा लगा होगा, है न मज़ादार अउसर, तो हम क्वीज में भाग लेना न भूलें और जादा से जादा साथियों को भी प्रेरित करें, मेरे पहरे देशवासियों आपने एक बात अबज़र करी होगी, हमारी मन की बातों ने स्वच्छता अभ्यान को समय समय पर गत स्वच्छता से स्वच्छता के नए-नए मांदन स्थापित कर रहा है, ऐसा नहीं है कि हमने स्वच्छता में आदर्स्तिती हासिल कर ली है, लेकिन जिस प्रकार से ओडियेप से लेकर सारुजनिक स्थलों तक स्वच्छता अभ्यान में सफलता मिली है, वो 130 करोड देशवा के संकल्ब की ताकत है लेकिर हम इतने पर रुखने वाले नहीं है यह अंदोलन अब स्वच्चता से सुंदरता की और बढ़ चला है अभी कुछ दिन पहले ही में मेडिया में स्रिमान योगे सैनी और उनकी टीम की कहानी देख रहा था योगे सैनी इंजीनियर है और अमेरिका में अपनी नोकरी छोड़कर माभारती की सेवा के लिए वापिस आये हैं उन्होंने कुछ समय पहले दिल्ली को स्वचे ही नहीं बलकि सुंदर बनाने का बिड़ा उठाया उन्होंने अपनी टीम के साथ लोधी गार्डन के कुड़ेदानों से सुरुवात की स्ट्रीट आर को उकेरना शुरू किया तो लोगों का साथ भी मिलता चला गया और एक प्रकार से ये सिलसिला चल पड़ा अपकी आद होगा कि कूम के दवरान प्रयाग राज को किस प्रकार स्ट्रीट प्रिंटिंग से सजाया गया था मुझे पता चला कि भाई योगे स्वयनी ने और उन द्धनूश बनते हैं उनका संदेश हजारों सब्दोसर भी कहीं जादा प्रभाव करी सिद्ध होता है और स्वच्छता अभियान की खुबसूरती में भी ये बात हम अनुहव करते हैं हमारे लिए बहुत जरूरी है कि बेस्ट वेल्थ बनाने का कल्चर हमारे समाज में सामें आगे बढ़ना है मेरे प्यारे देश्वासियों पिछले दिनों माई गौव पर मैंने एक बड़ी ही दिल्चस्प टिपनी पड़ी यह कमेंट जम्मू कश्मीर के शोपियां के रहने वाले भाई मुहमत असलम का था उन्होंने लिखा मन की बात कारकम सुनना अच्छ के आयोजन में सक्रिय भूमी का निभाई इस कारकम का आयोजन जून महने में हुआ था मुझे लगता है कि ऐसे कारकम हर तीन महने पर आयोजित किये जाने चाहिए इसके साथ ही कारकम की ओनलाइन monitoring की व्यवस्ता भी होनी चाहिए मेरे विचार से ये अपनी तरह का ऐसा पहला कारेकम था जिसमें जनता ने सरकार से सीधा समवाद किया भाई मुहमद असलम जी ने ये से संदेश मुझे भेजा और उसको पढ़ने के बाद बैक टू विलेज प्रोग्रेम के बारे में जानने के मेरी उत्सुकता बढ़ गई और जब मैंने इसके बारे में विस्तार से जाना तो मुझे लगा कि पुरे देश को भी इसकी जानकारी होनी चाहिए कश्मीर के लोग विकास के मुख्यधारा से जूडने को कितने बेताब है कितने उत्साई है ये इस कारकम से पता चलता है इस कारकम में पहली बार बड़े बड़े अधिकारी सीधे गामों तक पहुँचे जिन अधिकारियों को कभी गामवालों ने देखा तक नहीं था वो खुद चलकर उनके दरवाजे तक पहुँचे ताकि विकास के काम में आ रही बाधाओं को समझा जा सके समझ्याओं को दूर किया जा सके ये कारकम हपते भर चला और राज की सभी लगबग साड़े चार हजार पंचायतों में सरकारी अधिकारियों ने गाम व बनाये जा सकता है उनकी आमधनी को कैसे बढ़ाये जा सकता है उनकी सेवाएं सामान मानवी के जीवनमों क्या प्रभाव पदा कर सकती है गाँवालों ने भी खुल कर अपनी समश्याओं को बताया साक्षर्दा, सेक्स रेशियो, स्वास्त, स्वच्छता, जल सवरक्षन, बिजली, पानी, बालिकाओं की सिक्षा, सीनियर सिडिजन के प्रश्ण ऐसे कई वीशों पर भी चर्चा हुई साथियों ये कारकम कोई सरकारी खाना पूर्ती नहीं थी कि अधिकारी दिन भर गाउं में घुम कर वापस लोटाए लेकिन इस बार अधिकारियों ने दो दिन और एक रात पंचायत मही बिताई इसे उन्हें गाउं में समय व्यतित करने का मोखा मिला हर किसी से मिलने का प्रहास किया हर संस्ताम तक पहुँचने की कोशिश की इस कारकम को इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए कई और चीजों को भी शामिल किया गया खेलों इंडिया के धहत बच्चों के लिए खेल प्रतिक्यों कीता करेएगी, वहीं स्पोर्ट कीट्स, मंद्रेगा के जॉब कार्ट्स और S.C.S.T. सर्टिपिकेट भी बाटे गए, फाइनेंशल लीटर्शी केम्प लगाए गए, हैगरी कल्चर, होल्टी कल्चर जैसे सरका सरकारी योजनाओं की जानकारी दी गई, एक प्रकार से ये आयोजन एक विकास उत्सों बन गया, जन भागीदारी का उत्सों बन गया, जन जागुरीते का उत्सों बन गया, कश्मिर के लोग विकास के उत्सों में खुलकर के भागीदार बने, खुश्ची की बात ये है कि एक दिन डेड़ दिन पैदल यात्रा भी करनी पड़ी यह अधिकारी उन सिमावरती पंचायतों तक भी पहुँचे जह हमेशां क्रॉस बॉर्डर फाइरिंग के साये में रहते हैं यही नहीं शोपियां पुलवामा पुलगाम और अनतनाक जिले के अती संविदन सिल इनाके म में भी अधिकारी बीना किसी भाय के पहुँचे कई अफसर तो अपने स्वागत से इतने अभीवूत हुए कि वे दो दिनों से अधिक समय तक गावों में रुके रहे इन इलाकों में ग्राम सभाओं का आयोजन होना उसमें बड़ी संख्या में लोगों का भाग लेना और अपने लिए योजनाय तैयार करना यह सब भावति सुखद है नया संकल्प नया जोश और शांदार नतीजे ऐसे कारकम और उसमें लोगों की भागिदारी यह बताती है कि कश्मीर के हमारे भाई भेन गुड गवननस चाहते हैं इससे यह भी सिध हो जाता है कि विकास की श शक्ति पर हमेशा भारी पड़ती हैं यह साफ है कि जो लोग विकास की रह में नफरत फैलाना चाहते हैं अवरोध पैदा करना चाहते हैं वो कभी अपने नापाक इरादों में काम्याब नहीं हो सकते हैं मेरे प्यारे देशवाशियों ज्यान पीट पुरसकार से सम्मानित सिमान दत्तात्रे रामचंदर बैंद्रे ने अपने कवीता में सावन माह की महिमा कुछ इस प्रकार प्रस्तुत की हैं इस कवीता में उन्हों न कहा है होडी गे मडी गे अग्येद लगना अधराग भूमी मगना अर्थात बारिस की फुहार और पानी की धारा का बंदन अनोखा है और उसके संदर्य को देखकर पुत्वी मगना है पूरे भारत वर्ष में अलग-अलग संस्कृति और भाषाओं के लोग सावन के महने को अपने अपने तरीके से सलिब्रेट करते हैं इस मौसम में हम जब भी अपने आसपास देखते हैं तो ऐसा लगता है मनो धर्ती ने हर्याली की चादर ओड ली हो चारों और एक नई उर्जा का संचार होने लगता है इस पवित्र महने में कई स्रद्धालों कावर यात्रा और अमर्नाथ यात्रा पर जाते हैं जबकि कई लोग नियमेद रूप से उपवास करते हैं और उत्सुकता पुर्वक जन्मास्पी और नाक्पंच्पी जैसे त्योहारों का इंदिजार करते हैं इस दोरान ही भाई बहन के प्रेम का प्रतिक रक्षा बंदन का त्योहार भी आता है सावन महने की जब बात हो रही है तो आपको यह जानकर बहुत खुशी होगी इस बार अमर्नाथ यात्रा में पिछले चार वर्सों में सबसे ज़्यादा सरदारू सामिल हुए है एक जुलाई से अब तक तीन लाग से अधीक तिर्थियात्री पवित्र अमर्नाथ गुफा के दर्सन कर चुके है 2015 में पूरे साड़ दिनों तक चलने वाली सियात्रा में जीतने तिर्थियात्री सामिल हुए थे उससे अधीक इस बार सिर्फ 28 दिनों में शामिल हो चुके है अमर्नाथ गुफा के सब्रदा के लिए मैं खास तोर पर जम्मु कश्मीर के लोगों और उनकी महमान नवाजी की भी प्रसंसा करना चाहता हूँ जो लोग भी आत्रा से लोट कर आते हैं विराज के लोगों की गरम जोशी और अपने पन की भावना के कायर हो जाते हैं ये सारी चीजे भविश में परवेटन के लिए बहुत लाबदायक साबित होने वाली है मुझे बताया गया है कि उत्राखन में भी इस वर्ष जब से चार धाम यात्रा सुड़ी हुई हैं तब से डेड़ महिने के भीतर आठ लाग से अधिक स्था धालू के दार धाम के दर्सन कर चुके हैं 2013 में आई भीशन आपता के बाद पहली बार इतनी रिकार्ड संख्यामत तिर्थियात्री वहाँ पहुँचे है मेरी आप सभी से अपील है कि देश के उन्हें हिस्सों में आप जरूर जाएं जिनकी खुबसरती मौनसुन के दोरान देखते ही बनती है अपने देश की खुबसरती को देखने और अपने देश के लोगों के जजबे को समझने के लिए टूरिजम और यात्रा शायद इससे बड़ा कोई शिक्षक नहीं हो सकता है मेरी आप सभी को शुबकामना है कि सावन का ये सुन्दर और जीमत महिना आप सब में नई उर्जा, नई आशा और नई उमीदों का सवंचार करे उसी प्रकार से अगस्त महिना भारत छोड़ो उसकी यार लेकर क्याता है मैं चाहूंगा कि पंदरा अगस्त की कुछ विश्यस तैयारी करें आप लोग आजादी के स्परव को मनाने का नया तरी का ढूंडे जन भागी जारी बढ़ें पंदरा अगस्त लोकत्सव कैसे बने जनोत्सव कैसे बने इसकी चिंता जरूर करें आप दूसरी वार यही वह समय है जब देश के कई हिस्तों में बारिश हो रही है कई हिस्सों में देश्वाजी बार से प्रभावित हैं बार से कई प्रकार के नुक्षान भी उठाने पड़ते हैं बार के संकट में घीरे उन सभी लोगों के मैं आस्वस करता हूं कि केंद्र राज्य सरकारों के साथ मिलकर प्रभावित लोगों को हर प्रकार के साहत उपलब्त कराने का काम बहुत तेज गती से कर रहा है वैसे जब हम टीवी देखते हैं तो बारिश का एक ही पहलू दिखता है सबतर बाट, बरा हुआ पानी, ट्रैफिक जैम, मौनसुन की दूसरी तस्वीर जिसमें आनंदिद होता हुआ अमारा किसान, चहकते पक्षी, बहते जर्ने, हर्याली की चादर ओढ़े धर्ती या देखने के लिए तो आपको खुद ही परिवार के साथ बहार निकलना पड़ेगा बारिस, ताजगी और खुशी, याने फ्रेशनेर और हफिनेश, दोनों ही अपने साथ लाती है मेरी कामना है कि मौनसून आप सब को लगातार खुश्यों से भरता रहे, आप सब ही स्वस्त रहे मेरे पैरे देशवासियों, मन की बात कहां शुरू करें, कहां रुकें, बड़ा मुश्किल काम लगता है लेकिन आखिर समय की सीमा होती है, एक महिने के इंतजार के बात फिर आऊँगा, फिर मिलूँगा महिने भर आप मुझे बहुत कुछ बाते बताना, मैं आने वाली मन की बात में उसको जोडने का प्रयास करूँगा और मेरे युवासात्यों फिर से याद कराता हूँ, आप क्वीज कम्पिटेशन का मोका मत छोड़िए आप स्री हरी कोटा जाने का जोवसर मिलने वाला है, इसको किसी भी हारत में जाने मत देना आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार